दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद है Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा में विधानसभा चुनाव को लेकर इस समय टिकटों की कश्मकश पूरे शबाब पर है। कौन सी पार्टी से किस नेता को चुनाव मैदान में उतारा जाएगा या कौन सी पार्टी से कौन प्रत्याशी हो सकता है, इसको लेकर तमाम कयासों के दौर हैं। भारतीय जनता पार्टी अपने सड़सठ प्रत्याशी घोषित कर चुकी है, तो congress ने भी कल देर रात को यानी कि लगभग पहली एक लिस्ट में इकतीस नाम और फिर उसके डेढ़ घंटे बाद एक नाम, यानी कि बत्तीस कैंडिडेट की सूची जारी कर दी है। congress ने कल रात को लगभग साढ़े दस बजे अपनी कैंडिडेट की सूची जारी की थी और उससे ठीक दो घंटे पहले लगभग साढ़े आठ बजे हमने भी आपको बताया था कि haryana congress के नब्बे कैंडिडेट कौन हो सकते हैं। उन नब्बे कैंडिडेट में से जो सूची हमने आपको बताई थी और जो congress ने बत्तीस प्रत्याशियों की जो सूची जारी की, आप ये कह लें कि Desh Rojana की सूची पर congress आला कमान ने मोहर लगा दी। जो हमने आपको नाम बताए थे वो सभी बत्तीस के बत्तीस नाम जो Desh Rojana द्वारा बताए गए थे, उन्हीं सभी बत्तीस नामों पर मोहर लगी। मैं आपको दोहरा दूं उन नामों को एक बार फिर से कि Desh Rojana ने कौन से नाम बताए थे और किन पर मोहर लगी। हमने इसराना विधानसभा के लिए बलवीर सिंह वाल्मीकि, जो आजकल विधायक हैं, उनका नाम कहा था और बलवीर सिंह वाल्मीकि को टिकट मिला दूसरी सूची में। पहली सूची में इकतीस नाम थे और दूसरी में एक नाम आया, तो इसराना से बलवीर सिंह वाल्मीकि जो वहां के विधायक भी हैं, उनको टिकट मिला। अगर अगली बात करें तो हमने कालका विधानसभा के लिए प्रदीप चौधरी का नाम बताया था, प्रदीप चौधरी को टिकट मिला। नारायणगढ़ के लिए हमने श्रीमती शैली चौधरी का नाम कहा था, शैली चौधरी को टिकट मिला। सडौरा विधानसभा के लिए हमने रेणु वाला जो वहां की विधायक है उनका नाम बताया था, रेणु वाला को टिकट मिला। रादौर से बिशनलाल सैनी का नाम हमने आपको बताया था, बिशनलाल सैनी ही प्रत्याशी हुए हैं। लाडवा से नायब सिंह सैनी के मुकाबले हमने कहा था कि मेवा सिंह कैंडिडेट हो सकते हैं, टिकट मेवा सिंह को ही मिला। शाहबाद से हमने कहा था कि रामकरण काला, शाहबाद से हमने कहा था रामकरण काला जो जे जे पी छोड़ करके आए थे उनको टिकट मिल सकती है। रामकरण काला के नाम पर ही congress आला कमान ने मोहर लगाई। अगली बात करें तो नीलोखेड़ी, नीलोखेड़ी के जो निर्दलीय विधायक आए थे धर्मपाल गोंदर, निर्दलीय विधायक थे और इन्होंने पहले समर्थन भाजपा को दिया था, बाद में ये congress में शामिल हुए। मैंने कल आपको बताया था कि धर्मपाल गोंदर का टिकट फाइनल है, तो धर्मपाल गोंदर का टिकट ही फाइनल हुआ। अगर अगली विधानसभा की बात करें तो असंध के लिए हमने वहां के विधायक शमशेर सिंह गोगी का नाम बताया था, शमशेर सिंह गोगी का टिकट तय हो गया। समालखा के लिए हमने वहां के विधायक धर्म सिंह छोकर का नाम कहा था, धर्म सिंह छोकर का टिकट कंफर्म हो गया है। खरखौदा विधानसभा के लिए हमने आपको जयवीर सिंह का नाम बताया था, जयवीर सिंह को ही टिकट मिला है। सोनीपत के लिए हमने सुरेंद्र पंवार जो वहां के विधायक हैं उनका नाम कहा था, सुरेंद्र पंवार को ही टिकट मिला है।
गोहाना के लिए पूर्व विधायक जो जगवीर सिंह मलिक के लिए मैंने कहा था कि जगवीर सिंह मलिक को टिकट मिल सकता है, पूर्व मंत्री हैं, आजकल के विधायक हैं, जगवीर सिंह मलिक का ही टिकट फाइनल हुआ है। अगली विधानसभा अगर बड़ौदा की बताएं तो बड़ौदा के लिए इंदु इंदुराज सिंह नरवाल, जिनको भालू के नाम से कहा जाता है, दीपेंद्र हुड्डा की टीम के बहुत बड़े रथी हैं, तो इंदुराज सिंह का टिकट तय हुआ है। जुलाना के लिए मैंने आपको बताया था कि विनेश फोगाट जुलाना या दादरी, तो जुलाना हमने पहली पसंद बताया था, जुलाना से विनेश फोगाट ही तय हुई हैं। अगली विधानसभा सफीदो, सफीदो से सुभाष गैंगोली, सुभाष गैंगोली देशवाल का नाम हमने कल आपको बताया था, टिकट मिल सकता है, इनका ही टिकट फाइनल हुआ है। कालावली के लिए मैंने आपको शीशपाल सिंह कहरवाला जो वहाँ के विधायक है उनका नाम कहा था, शीशपाल सिंह को ही टिकट हुआ है। डबवाली से अमित सिहाग फिर दोहराए गए हैं। गरी सांपला किलोई से भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी का फिर से नाम आया है। रोहतक के लिए भारत भूषण बत्रा जो विधायक है उनको फिर टिकट मिला है। कलानौर के लिए शकुंतला खटक जो वहाँ की विधायक हैं उनको फिर से टिकट दिया गया है। बहादुरगढ़ से राजेंद्र सिंह जून, मैंने आपको दोनों नाम कहे थे, राजेंद्र सिंह जून या राजेश जून, और परिस्थिति बताई थी, लेकिन राजेंद्र सिंह जून को ही टिकट मिला। हमने भी पहली पसंद राजेंद्र सिंह जून ही बताया था। अगर अगली विधानसभा की बात करें तो बादली, बादली से कुलदीप वत्स का टिकट फिर फाइनल हुआ है। झज्जर से श्रीमती गीता भुक्कल जो पूर्व शिक्षा मंत्री भी थी, विधायक हैं आजकल, उनका टिकट कंफर्म हुआ है। बेरी से रघुवीर सिंह कादियान जो विधानसभा के पूर्व स्पीकर भी रहे हैं, उनको टिकट फिर से मिला है। महेंद्रगढ़ का राव दान सिंह के लिए तमाम किंतु परंतु थे, लेकिन हमने कहा था कि राव दान सिंह पर ही पार्टी भरोसा जताएगी, तो राव दान सिंह को टिकट मिला है। रेवाड़ी से चिरंजीव राव का टिकट तय हुआ है। नूंह से आफ्ताब अहमद को फिर टिकट मिला है। फिरोजपुर झिरका से मामन खां, हमने बताया था मामन खां को ही टिकट मिली है। फरीदाबाद एन I T से नीरज शर्मा जो वहां के विधायक भी हैं, हमने कहा था एन I T छियासी नीरज शर्मा ही होंगे, उन्हीं को टिकट मिला है। और होडल रिजर्व सीट से कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष उदय भान को टिकट मिला है। हमने आपको यही नाम बताए थे। जो बत्तीस नाम हमने आपको बताए थे उन सभी बत्तीस को टिकट मिला। आपको एक बात यहां जरूर जोड़ते चलें कि कांग्रेस आला कमान ने अपनी सूची के अंदर जो उनके चार विधायक जिन पर आरोप लगे हुए हैं, तीन विधायक तो ऐसे हैं कि जो ई डी के शिकंजे में हैं, सुरेंद्र पवार, धर्म सिंह छोकर और तीसरे विधायक है राव दान सिंह। सुरेंद्र पवार तो आजकल जेल में हैं और ई डी की कस्टडी में है, ई डी ने उनको जेल भेजा हुआ है, और धर्म सिंह छोकर और राव दान सिंह पर दबिश भी हुई हैं। और चौथे विधायक मामन खां, मामन खां जिन पर कि नूंह दंगे का आरोप था और उनको भी जेल जाना पड़ा, कई दिन वो जेल रहे, आजकल जमानत पर हैं, केस चल रहा है।
कुछ चर्चाएं ऐसी थी कि congress क्या इनसे मुंह मोड़ लेगी, लेकिन मैंने अपने एक वीडियो में आपसे कहा था कि congress इन चारों विधायकों को टिकट देगी। ऐसा करके congress ने दो बातें साबित कर दी। एक तो जो congress पार्टी के कार्यकर्ता हैं और नेता हैं वो सामने बुलंदी से आकर लड़ सकेंगे कि उनके नेताओं को फंसाया जा रहा है, और दूसरा इन नेताओं का हौसला बढ़ेगा कि उनका आला कमान उनके साथ खड़ा हुआ है। तो ये तो वो बत्तीस सीटें थी जो हमने बताई थी, वो कंफर्म हुई। अभी बाकी इसके अंदर अट्ठावन सीटें और बाकी हैं। अट्ठावन नाम भी हम आपको बता चुके हैं। आपको क्या लगता है कि क्या उन अट्ठावन नामों में भी Desh Rojana की जो संस्तुति है, जो नाम है, उन पर मोहर लगेगी और या फिर कोई कैंडिडेट और हो सकते हैं? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।